नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आ चुके हैं राजस्थान बीएसटीसी का राजस्थान जीके का पेपर। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाले राजस्थान जीके के वे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना है, जिससे कि राजस्थान बीएसटीसी का पेपर ऐसे आपको मिल सके। तो दोस्तों देखिएगा आपके एग्जाम में पार्ट बी आने वाला है, भाग ब आने वाला है, जो कि जनरल अवेयरनेस राजस्थान का पूछे जाने वाला है दोस्तों, ठीक है। राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपके सवाल एग्जाम आने वाले हैं, तो वे किस प्रकार से प्रश्न होने वाले हैं, तो आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, ठीक है दोस्तों। तो देखिएगा यहाँ पर आपके सामने पहला प्रश्न पूछा गया है, यानी दोस्तों आपके पेपर का जो इक्यावन प्रश्न होने वाला है, इक्यावनवा जो प्रश्न होने वाला है वो यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। हेमा ख्याल दंगल राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? हेमा ख्याल दंगल दोस्तों राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है आपको बताना है। दौसा, जयपुर, बीकानेर या फिर पाली। तो दोस्तों ये किस में प्रसिद्ध है दोस्तों, ठीक है ना, दौसा जिले के अंदर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड पूछा गया है, पिछवाई कला संबंधित है दोस्तों, ठीक है। पिछवाई दोस्तों कला किन से संबंधित है, ठीक है दोस्तों, यानी कि कौन से दोस्तों भगवान से संबंधित है, ठीक है। मीराबाई से, राम सीता से, महादेव से या फिर श्री कृष्ण से। तो आप सभी को पता होगा दोस्तों आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों option number D correct answer होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पूछेगा, देखिएगा 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम घनत्व वाले जिले, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर बताना है कि सबसे कम जो घनत्व है वो यहाँ पर किस जिले का होने वाला है, तो इसका आंसर आपको बताना है। तो देखिएगा बाड़मेर, बीकानेर, जैसलमेर, ठीक है, यानी कि बाड़मेर बीकानेर, जैसलमेर बीकानेर, जैसलमेर बाड़मेर या फिर जैसलमेर चूरू। तो सबसे कम यहाँ पर आपको पूछा गया न्यूनतम है, ठीक है, कम घनत्व किसका हो जाएगा, तो जैसलमेर और बीकानेर का जो है न्यूनतम घनत्व हो जाएगा। तो यहाँ पर सी आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल पूछा गया है, राजस्थान का प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया, ठीक है दोस्तों, यानी कि प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो दोस्तों ये यहाँ पर, ठीक है दोस्तों, अमर सागर जैसलमेर में स्थापित हुआ था, तो ये आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों प्रश्न पूछा गया, बारी आभूषण पहना जाता है, बारी जो आभूषण है वो कहाँ पर पहनते हैं, गले में, नाक में, कानों में या फिर कलाई में? तो दोस्तों जो बारी आभूषण है वो यहाँ पर दोस्तों नाक में पहना जाता है, तो बी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। महाराणा प्रताप का राज तिलक कहाँ हुआ? ठीक है दोस्तों, महाराणा प्रताप का राज तिलक कहाँ हुआ था? चावंड में, गोगुंदा में, उदयपुर या फिर कुंभलगढ़। तो दोस्तों कहाँ हुआ था? गोगुंदा में हुआ था, तो बी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे रतन सिंह ने अपने दरबार से निकाल दिया था। ठीक है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिस जिसने जिसे दोस्तों रतन सिंह ने अपने दरबार से निकाल दिया था तथा बाद में वह अलाउद्दीन खिलजी की शरण में चला गया। तो कौन से वे व्यक्ति हो जाएंगे? तो आप सभी को पता हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यानी चेतन राघव आप सभी को पता है। ठीक है, तो डी आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, राजस्थान में भोमट क्षेत्र संबंधित है। भोमट का संबंध दोस्तों, भोमट कहाँ से हो जाएंगे? तो आप सभी को पता है दोस्तों, उदयपुर हमने यहाँ पर पहले भी डिस्कस किया है। ठीक है, भोमट का जो संबंध है यहाँ पर उदयपुर जिले से हो जाएगा, तो ए आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पर अगला सवाल पूछा गया है, यहाँ पर सवाल पूछा गया कि प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम क्या था? पहली जो राजस्थानी फिल्म थी उसका नाम था दोस्तों निजरानो। ठीक है, तो निजरानो यहाँ पर फर्स्ट जो है राजस्थानी फिल्म हो जाएगी। अगला सवाल देखिएगा, राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार शपथ किसने ली? ठीक है, who took oaths as chief minister of Rajasthan maximum number of times. ठीक है दोस्तों, सबसे अधिक यहाँ पर किसने शपथ ली, कितनी बार यहाँ पर आपको पूछा गया सबसे अधिक जो सर्वाधिक बार किसने शपथ ली दोस्तों? तो दोस्तों हरिदेव जोशी एवं भैरव सिंह शेखावत, यहाँ पर भी आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया, ठीक है दोस्तों, Degana region is known for which mineral in Rajasthan. Degana जो क्षेत्र है राजस्थान में किस खनिज के लिए जाना जाता है? ठीक है, तो दोस्तों किसके लिए हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर टंगस्टन के लिए। ठीक है, डेगाना का दोस्तों ये हो जाएगा नागौर। ठीक है, डेगाना नागौर। ठीक है, तो यहाँ पर आपको आंसर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान के गांधी के रूप में किससे जाना जाता? ठीक है, यहाँ पर आपको सवाल पूछा गया है कि राजस्थान के गांधी के नाम से किससे जानते हैं, तो आप सभी को पता होना चाहिए, हमें उपनाम याद करने हैं। ठीक है, उपनाम से संबंधित सवाल आने वाला है। तो राजस्थान के गांधी दोस्तों किससे कहते हैं? सिंपली दोस्तों गोकुल भाई भट्ट को कहते हैं, राजस्थान के गांधी के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ है? एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ पर है? तो दोस्तों यहाँ पर जयपुर के अंदर हो जाएगा। लाल बाग क्या है दोस्तों? लाल बाग, ठीक है, what is Lal Bagh? तो आप सभी को पता है दोस्तों, आसानी से पता होगा लाल बाग क्या था दोस्तों, किसानों पर एक टैक्स लेते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी कि जो है किसानों पर एक दोस्तों आरोपित कर था, टैक्स था, तो आप सभी को पता होना चाहिए, बी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Rajasthan in its present shape came into the year, ये सवाल पूछा गया कि राजस्थान का जो वर्तमान अस्तित्व है, जो अभी स्वरूप है, वो कब आया? तो आप सभी को पता होना चाहिए 1956 के अंदर। ठीक है, यानी दोस्तों एक नवंबर एक नवंबर 1956 को जो है अभी जो वर्तमान का राजस्थान का जो अस्तित्व है वो आया था। ठीक है, तो इससे पहले दोस्तों ये जो है ना राजस्थान का जो एकीकरण है वो एकीकरण बनकर जो है तैयार हुआ था। ठीक है, यानी कि राजस्थान का जो एकीकरण है वो यहाँ पर सात चरणों में समाप्त हुआ था और जो लास्ट जो है यहाँ पर जो है अस्तित्व में आया था वो यहाँ पर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को आया था। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द राजस्थान का पहली बार प्रयोग निम्नलिखित इतिहासकार द्वारा किया गया था। यानी दोस्तों राजस्थान शब्द है वो सबसे पहले किसने दिया था, किसने प्रयोग किया था? तो यहाँ पर आप सभी को पता हो जाएगा टॉड ने किया, ठीक है दोस्तों, जेम्स टॉड। यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। कालीबंगा जो एक ऐतिहासिक स्थान है वह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बीकानेर, गंगानगर, बाड़मेर या फिर जोधपुर? तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि कालीबंगा है वो यहाँ पर ये जो ऑप्शन दे रहे हैं इसमें आंसर नहीं है, ठीक है। कालीबंगा आप सभी ने काफ़ी बार डिस्कस कर लिया है। कालीबंगा दोस्तों अपने हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, ठीक है दोस्तों, हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। तो यहाँ पर इसका जो आंसर है इस ऑप्शन में नहीं दे रखा है, ठीक है। ये क्वेश्चन दोस्तों मिसप्रिंट है, तो आपको आंसर हो जाएगा हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ जिला, ठीक है। ताम्र संस्कृति के चिन्ह किस जिले में उपलब्ध है? ठीक है, जो कॉपर कल्चर है उसके जो चिन्ह है वो कौन से जिले में यहाँ पर उपलब्ध मिले हैं? तो ये दोस्तों उदयपुर में मिले हैं, तो ये आंसर हो जाएगा। सिरवी जाति खेड़ी से जुड़ी हुई है, ठीक है, सॉरी सिरवी जाति जो है वो यहाँ पर खेती से जुड़ी हुई है, जो कि अधिकांश किस जिले में पाई जाती है? ठीक है, सिरवी जो कास्ट है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर अधिकांश कौन से जिले में पाई जाती है? तो ये अपना हो जाएगा दोस्तों जोधपुर के अंदर, ठीक है, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। मेवाड़ के सिसोदियों को निम्न में से माना जाता है। मेवाड़ के जो सिसोदिया वंश है उनको क्या मानते हैं? सूर्यवंशी, चंद्रवंशी, अग्निवंशी या फिर नागवंशी? तो इसका आंसर हो जाएगा सूर्यवंशी, ठीक है। नेक्स्ट, राजस्थान की पहली या फिर औपचारिक व्याकरण लिखी गई थी किन के द्वारा? जो है फर्स्ट जो फॉर्मल जो ग्रामर है वो यहाँ पर रिटर्न की गई थी, लिखी गई थी, ठीक है, रिटर्न बाई, तो किसके द्वारा लिखी गई थी? तो दोस्तों ये दोस्तों हेमचंद्र सूरी के द्वारा लिखी गई थी। संगीत के जयपुर घराने से ये प्रसिद्ध संगीतकार कौन माने जाते हैं? ठीक है, संगीत के जयपुर घराने से संबंधित यहाँ पर आपको बताया बताना है, ठीक है। तो ये जो हो जाएगा क्या आंसर हो जाएगा सिंपली, तो अपने दोस्तों हो जाएंगे मल्लिकार्जुन मंसूर, इसका आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान की फड़ चित्रकारी चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी हुई है? फड़ चित्रकारी चित्रकारी जो है चित्रकारी फड़ चित्रकारी दोस्तों कौन से चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी हुई है? तो ये मेवाड़ से जुड़ी हुई है, तो सिंपली आंसर सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया कालबेलिया नृत्य राजस्थान के किस जिले से संबंधित, ठीक है ना, कालबेलिया नृत्य किस जिले से संबंधित हो जाएगा? जैसलमेर से सिंपली आंसर हो जाएगा। बगरू की छपाई राजस्थान के किस हिस्से में है? बगरू की छपाई राजस्थान के किस हिस्से से संबंधित है? तो दोस्तों जयपुर से हो जाएगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बाला किला कहाँ स्थित है? तो बाला किला दोस्तों कहाँ पर स्थित है? अलवर के अंदर स्थित है। सिंपली आंसर हो जाएगा सी। राजस्थान में सबसे लंबे समय तक किसने मुख्यमंत्री पद पर कार्य किया है? सबसे लंबे समय तक किसने कार्य किया है? मोहनलाल सुखाड़िया ने किया है। Simply D answer perfect answer है। दौलत राम सारण को राजस्थान में संबोधित किया जाता था, क्या कहकर उन्हें, यानी कि उन्हें क्या कहकर बुलाया जाता था, क्या कहकर संबोधित किया जाता था? तो सिंपली जो आंसर है वो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों, किसानों का मसीहा कहते थे। ठीक है दोस्तों, क्या कहते थे दोस्तों? किसानों का मसीहा यहाँ पर कहा जाता था। राजस्थान विकास पार्टी की स्थापना की थी, ठीक है, राजस्थान विकास पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? बूटा सिंह द्वारा की गई थी। ओके, चलिए चौदहवीं राजस्थान विधानसभा के सभापति कौन है? ठीक है दोस्तों, चौदहवीं यहाँ पर अभी दोस्तों अभी विधानसभा अलग बन गई तो अभी का वर्तमान में कमेंट करना है, ठीक है, और ये आपको कमेंट बॉक्स में उत्तर देना है। हालांकि दोस्तों ये अपना एक मॉडल पेपर है, तो जब हमें पूछा गया कि चौदहवीं विधानसभा से संबंधित सवाल पूछा गया है तो ये हो जाएंगे दोस्तों कैलाश मेघवाल। ठीक है, राजस्थान में वर्षा का समय कितनी बार होता है? ठीक है, यहाँ पर पूछा गया कि वर्षा का समय जो है कितनी बार होता है, तो आप सभी को पता है दोस्तों दो बार होता है, ठीक है ना, तो यहाँ पर ए आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर। इंदिरा गांधी नहर की आवश्यकता हुई, क्यों हुई? बरसात से, सर्दी से, पानी के अभाव से या फिर अत्यधिक गर्मी से। तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों किसके लिए हुआ है, पानी के अभाव से हुई, यानी सी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों पूछा गया है, लूनी नदी का उद्गम स्थान निम्न में से किस जिले से है? लूनी नदी का उद्गम, ठीक है, तो दोस्तों लूनी का जो उद्गम है वो यहाँ पर कौन से जिले से हो जाएगा? अजमेर से हो जाएगा। हालांकि दोस्तों लूनी नदी का जो अधिकतर क्षेत्र है वो यहाँ पर पाली जिले से है, ठीक है, तो यहाँ पर जो उद्गम पूछा गया यहाँ पर आपको, ठीक है, यहाँ पर इसका ओरिजिनेट पूछा गया तो ये होना अजमेर हो जाएगा। प्रसिद्ध चांद बावड़ी स्थित है दोस्तों कौन से जिले में स्थित है दोस्तों? ठीक है, जिसे बावड़ियों का शहर कहते हैं, किसे कहते हैं बावड़ियों का शहर? तो ये दोस्तों दौसा हो जाएगा, करेक्ट आंसर डी। राजस्थान में किस शहर को नीला शहर कहते हैं? ठीक है, कौन से शहर को शहर को नीला शहर कहते हैं? तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों ब्लू सिटी किसे कहते हैं? ठीक है, ब्लू सिटी दोस्तों, ब्लू सिटी हो जाएगा राजस्थान का जोधपुर जिला, ठीक है, और इसे दोस्तों सन सिटी भी कहते हैं, सूर्य नगरी भी कहते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, सूर्य नगरी भी कहते हैं जोधपुर को, ठीक है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा सी आंसर। गार्डन बड़ा बाग कहाँ स्थित है दोस्तों? गार्डन बड़ा बाग कहाँ स्थित है? तो अपने जैसलमेर के अंदर स्थित है, तो जैसलमेर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
विजय सिंह पथिक राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी, उन्होंने एक समाचार पत्र निकाला जो किस किस नाम से जाना जाता था दोस्तों? विजय सिंह पथिक दोस्तों जो कि राजस्थान के बहुत दोस्तों यहाँ पर जो है स्वतंत्रता सेनानी, ठीक है दोस्तों, तो उन्होंने एक समाचार पत्र, ठीक है, वो पब्लिश किया था, तो वो किस नाम से जाना जाता है? तो राजस्थान केसरी के नाम से जाना जाता है। हबीब तनवीर की फिल्म चरणदास और चरणदास चोर राजस्थान के किस लेखक द्वारा लिखी गई? ठीक है दोस्तों, चरणदास चोर जो पुस्तक है, ठीक है, सॉरी फिल्म है, चरणदास चोर फिल्म जो है राजस्थान के किस लेखक द्वारा लिखी गई थी? ठीक है दोस्तों, तो विजयदान देथा द्वारा लिखी गई थी। यहाँ पर सी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में निम्न में से किससे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? ठीक है दोस्तों, किससे दोस्तों पद्म विभूषण से सम्मानित किया था? पद्म विभूषण से किससे सम्मानित किया था दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा नरेश चंद्र को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट, अगला सवाल पूछा गया है, कमलेश नागरकोटी भारत अंडर 19 के विश्व कप में खेला है, निम्न से कौन से वर्ष में? ठीक है, ये करंट अफेयर का सवाल है, तो हालांकि ये थोड़ा सा पेपर है दोस्तों, ठीक है, ये अपना मॉडल पेपर था, ठीक है, तो यहाँ पर आपको अभी जो लेटेस्ट करंट अफेयर है वही प्रश्न आपके समय आने वाले, ठीक है। तो 2018 के वर्ल्ड कप में यहाँ पर ये जो है इन्होंने एक भारतीय अंडर अंडर दोस्तों 19 जो वर्ल्ड कप है वो यहाँ पर इन्होंने खेला था, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर। राजस्थान के शुष्क रेगिस्तान में भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, किन के साथ में साझा करता है? तो सिंपल से आप सभी को पता होना चाहिए, पाकिस्तान, ठीक है, तो पाकिस्तान अपना आंसर हो जाएगा correct answer, option C will be the correct answer to this question. उत्तरी अरावली क्षेत्र में राजस्थान का निम्न जिला सम्मिलित है, ठीक है, यहाँ पर आपको पूछा गया है उत्तरी अरावली क्षेत्र से संबंधित, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, दौसा हो जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है कि पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ राजस्थान में, ठीक है, यानी कि दोस्तों जो भारत में स्टार्ट हुआ था वो राजस्थान के नागौर जिले से किस वर्ष हुआ था? तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों उन्नीस सौ उनसाठ के अंदर ये स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ पर बी आंसर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 94, मीना समुदाय का परंपरागत नेता इस नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, मीरा जो मीना समुदाय है, ठीक है, traditional leader of Meena community is known as, किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, तो आप सभी को यहाँ पर अच्छे से पता होना चाहिए दोस्तों, वो अपना हो जाएगा पटेल से जाना जाता है, ठीक है, तो पटेल अपना आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, national highway eight which connects Delhi with Mumbai passes through Rajasthan, it it runs into how many kilometres in Rajasthan. दोस्तों कितने किलोमीटर जो है यहाँ पर चलता है, जो राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग संख्या आठ है जो कि दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है, ठीक है ना, और राजस्थान से गुजरता है, तो कितने किलोमीटर का यहाँ पर हो जाएगा, तो वो यहाँ पर आपको बताना दोस्तों, छः सौ इक्यासी किलोमीटर का हो जाएगा। Simply C answer perfect answer हो जाएगा।
राजस्थान में केंद्रीय विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो किस वर्ष में हुई थी दोस्तों? 2009 के अंदर यहाँ पर हुआ था। क्लियर है? चलिएगा। वर्ष 2017 का साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी का है, राजस्थान का पुरस्कार साहित्य अकादमी, ठीक है, जो साहित्य अकेडमी है, जो दिल्ली का अवार्ड है दोस्तों, यहाँ पर किससे दोस्तों मिला था, ठीक है, तो किससे मिला था दोस्तों? ये नीरज डालिया को मिला था, ठीक है, तो डी आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर। बनस्थली विद्यापीठ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी, ठीक है ना, बनस्थली विद्यापीठ की स्थापना दोस्तों कब हुई थी? तो दोस्तों 1935 में हुई थी, ठीक है, तो 1935 के अंदर हुई थी। राजस्थान मानवाधिकार आयोग की पहली महिला अध्यक्ष, ये जो प्रथम है ना, प्रथम महिला आपसे पूछ सकता है, प्रथम पुरुष पूछ सकता है, ठीक है, तो ये आपको याद कर लेना है। राजस्थान मानवाधिकार की जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी दोस्तों, वो दोस्तों कांता कुमारी भटनागर, ठीक है दोस्तों, यहाँ से आपसे ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव, ठीक है ना, प्रथम महिला मुख्य सचिव ये बताना दोस्तों, ये हो जाएगा कुशाल सिंह, तो बी आंसर अपना हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमने डिस्कस किए राजस्थान बीएसटीसी के राजस्थान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना है, जिससे कि आपको बीएसटीसी एग्जाम के जो पेपर है वो यहाँ पर आपको ऐसे ही मिल सके, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।